नमस्कार, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज की कक्षा में हम वर्ग पांच के गणित के पाठ पैटर्न की चर्चा करेंगे। इसके पिछले दो कक्षाओं में हमने पैटर्न की चर्चा की थी। उसी क्रम में हम इस बार इस टॉपिक के अंतर्गत जो सब टॉपिक ले रहे हैं वो है जादुई तिकोन। यहां एक तिकोन हमें दिया गया है, इसके हर एक लाइन का जोड़ नौ है। चाहे हम ऐसे जोड़ें छः दो आठ एक नौ, या ऐसे जोड़ें पाँच एक छः तीन नौ, या ऐसे जोड़ें दो चार छः और तीन नौ। और जो संख्याएं हैं वो एक से लेके छह तक ही हैं। अब इसी पैटर्न को देखते हुए हमें इसी तरह का एक जादुई त्रिकोण बनाना है और इसमें संख्याएं देनी है वही एक से छह तक, और इसका जोड़ करना है दस। अर्थात इसमें नौ आए थे सभी लाइनों का जोड़ और यहां होना है दस। तो आइए देखते हैं कैसे कर सकते हैं हम लोग, आप भी सोचिए। तो इसके लिए हम इस पैटर्न को समझने की कोशिश करते हैं, तो इसी के आधार पर यह होगा। तो ये पैटर्न है, हम कोना कोना देखते हैं, एक दो तीन ऐसे चला। अगर हम एक और दो लेंगे तो अधिकतम यहां पर अगर हम यहां एक लेते हैं और दो लेते हैं तो ये हो गए दो और एक तीन। तो हमारे पास संख्याएं छह तक हैं, तो अधिकतम हम यहां पर छह ही ले सकते हैं, तो वो फिर नौ हो जाएगा, लेकिन हमें तो चाहिए दस। तो हम ऐसा करते हैं, इसमें ट्रायल एंड एरर मेथड अपनाते हैं, या ऐसा करते हैं एक तीन पांच, बराबर बराबर इसमें अंतर भी होना चाहिए, एक और तीन के बीच दो अंतर है, तीन और पांच के बीच दो अंतर है। अब अगर हम यहां छह लेते हैं तो ये हो गए एक और छह सात और तीन दस हो गए। अब यहां देखते हैं पांच और तीन आठ, अगर हम यहां दो डाल दें तो ये दस हो गए। अब हमारे कौन से बीच बच गए हैं, आ, देखें एक हमने यहां भर दिया, ये हो गया, आ, दो भी भर दिया, तीन भी भर दिया, पांच भी भर दिया, छह चार बचे हैं। यहां चार अगर हम करते हैं तो ये हो गए चार और एक पांच और पांच दस, तो ये तो हो गए, है ना। इसी पैटर्न पर हम आगे चले, ये हो गए।
अब यहां देखते हैं और इस त्रिकोण में हमें जोड़ लाने हैं ग्यारह, संख्याएं वही है एक दो तीन चार पांच और छह। तो यहां पहले वाले हमने हमने क्या किया था, एक और तीन लिया था, है ना। तो अब हम क्या कर सकते हैं, हमें तो कुछ बढ़ाना पड़ेगा क्योंकि मैक्सिमम यहां छह ही ले सकते हैं। तो ऐसा करते हैं, इस बार हम लेते हैं यहां दो और चार और इधर छह, देखते हैं इसमें होते हैं कि नहीं। तो दो और चार लिए तो हमारे छह हो गए। तो अब हम यहां क्या रख सकते हैं, पांच रख सकते हैं, तो ये ग्यारह हो जाएंगे। दो चार छह और पांच ग्यारह। यहां देखते हैं चार और छह दस, एक यहां रख देंगे तो हमारा ग्यारह हो गया। अब क्या बच जा रहा है, हमने एक ले लिया, हमने दो ले लिया, हमने चार ले लिया, पांच ले लिया और छह भी ले लिया, तीन बच गए। तो दो और तीन पांच और छह ग्यारह, ये तो हो गए। तो इन इसमें हम लोग देख रहे हैं कि यहां जो कोना कोना है वो डिफरेंस जो है अंतर बराबर होना चाहिए, है ना। इसी पैटर्न पर हम चल रहे हैं। अब अगला देखते हैं, इसमें इस त्रिकोण में हमें जोड़ लाने हैं बारह। हमने सबसे पहला जो हमारे पास जो दिया गया था वो था नौ का जोड़। इसके बाद उसी के आधार पर हमने दस का जोड़ बनाया, हाँ, इसके बाद ग्यारह का बनाया, एक से छह की संख्याएं लेकर। अब ये जो तिकोना है इसमें हमें बारह लाने हैं, है ना। तो देखते हैं किस तरह से कर सकते हैं। इससे पहले जो दस वाले में हमने किया था एक तीन पांच, तो, तो हम यहां क्या कर सकते हैं, हम लोग यहां कोशिश करते हैं चार पांच छह, है ना। दस में देखिए फिर से देखते हैं, जब हमने जोड़ नौ लिया था तो कोना हमने लिया था एक दो तीन, जब हमने दस लिया तो कोना लिया एक तीन पांच, और जब हमने ग्यारह लिया था तो हमारे कोने में कितने थे, दो चार छह, बराबर बराबर अंतर था। तो अगर हम दो चार छह लेंगे तो नहीं होगा, तो फिर दो के बाद हम क्या ले सकते हैं, तीन ले सकते थे, आ, तो तीन से कैसे होगा, नहीं हो पा रहा था, तो फिर हम लेते हैं चार पांच छह। अब देखते हैं इसमें, तो चार और पांच नौ यहां भरते हैं तो ये तीन, चार पांच नौ तीन बारह हो गए। अब यहां देखेंगे पांच और छह ग्यारह है, यहां एक डाल देंगे तो हमारा बारह हो जा रहा है। तो अभी हम आ, हमने क्या इसमें भर दिया है, आ, एक भर दिया, तीन भर दिया, चार भर दिया, पांच और छह दो, यहां दो डालते हैं तो यह गया चार दो छह और छह बारह। आइए अब हम लोग देखते हैं कि जादुई वर्ग कैसे बनते हैं। जादुई वर्ग का अर्थात ये अर्थ हो गया कि आ, हमने एक लिखा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, इसे इस तरह से सजाएंगे कि अगर हम इधर से जोड़ें या इधर से जोड़ें, इस लाइन को जोड़ें या ये तिरछे जोड़ें ऐसे या ऐसे, हमारा जोड़ बराबर होना चाहिए। तो आइए इस जादुई वर्ग को किस तरह से बनाते हैं देखते हैं। आ, हम इस तरह से लाइन खींचते हैं, एक ये इधर से, एक ये इधर से, ये इधर से और ये इधर से। अब इधर से ऐसे और इधर से ये ऐसे और इधर से ये ऐसे और ये ऐसे, है ना। तो अब क्या करेंगे हम, गौर से देखिएगा, ये जो नौ है नीचे वाला, है ना, इसको हम यहां लाएंगे, ये हो गया। अब ये मिटा दिए, हो गया। अब ये जो एक था इसको यहां लाएंगे, एक, ये हो गया। अब इस तीन को हम यहां लाएंगे, हो गया, ये मिटा दिया हमने। और इस सात को यहां लाएंगे, ये हो गया। ये देखिए हमारा जादुई वर्ग तैयार हो गया। फिर से इसे लिख के आ, लिख देते हैं और समझ में आ जाएगा। ये पहला लाइन हमारा हो गया चार नौ दो, ये चार नौ दो। दूसरा लाइन तीन पांच सात, तीन पांच सात। और तीसरा लाइन आठ एक छ, आठ एक छ। अब जरा जोड़ के देखते हैं, नौ चार तेरह और दो कितने आ गए, पंद्रह। पांच तीन आठ और सात पंद्रह, आठ और एक नौ और छह पंद्रह, इसके भी जोड़ हो गए पंद्रह। अब इधर से देखते हैं, दो दो और सात नौ और छह, ये हो जाएंगे पंद्रह। इधर से नौ चार नौ पांच चौदह और एक, ये भी हो गए पंद्रह। चार तीन सात और आठ पंद्रह, ये भी पंद्रह। और अगर हम तिरछा करते हैं तो चार पांच नौ छह पंद्रह, इधर से दो पांच सात और आठ पंद्रह हो गए ना। ये हमारा वर्ग तैयार जादुई। अब ये एक वर्ग है और दूसरे आ, और वर्ग हम कैसे बना सकते हैं। एक वर्ग तो हमारा बन गया, इसी को हम रीअरेंज कर देते हैं तो हमारे कई और वर्ग मिल जाएंगे। जैसे आ, क्या करते हैं हम, देखिए आ, ऐसे लिखा था ना, अब इसको इसको हम ऊपर लिखते हैं, चार तीन आठ, चार तीन आठ, नौ पांच एक, नौ पांच एक, उसके बाद दो सात छह, दो सात छह। देखिए अब फिर से जोड़ते हैं, चार तीन सात आठ पंद्रह, नौ पांच चौदह और एक पंद्रह, दो और सात नौ और छह पंद्रह, इधर से जोड़ेंगे आठ एक नौ छह पंद्रह। बाकी और जोड़ के आप वेरीफाई करें कि ये जादुई वर्ग है या नहीं। अब और एक वर्ग हम बना सकते हैं इससे। अब इसी से हम एक और वर्ग हम बना लेंगे, वो कैसे, देखिए इसको उलट देंगे, आठ एक छह है ना, बीच का तो यही रह गया, तीन पांच सात चार नौ दो। देखिए ये भी एक वर्ग तैयार हो गया जादुई। आप जोड़ें, आठ एक नौ छह पंद्रह, तीन पांच आठ सात पंद्रह, चार नौ तेरह दो पंद्रह। इसी तरह से इससे अभी अब और भी वर्ग आप बना सकते हैं। आप खुद से कोशिश कीजिए, और भी वर्ग बनेंगे। तो आज की कक्षा में हमने जादुई तिकोन कैसे बनाए जाते हैं वो हमने देखा, और जादुई वर्ग कैसे बनाए जा सकते हैं हमने देखा। हमने जो तरीका अपनाया, इससे अलग भी आपके पास अगर कोई तरीका है तो इसे आप आजमाएं और हमारे कमेंट में अवश्य लिखें। धन्यवाद।